देखिए, इंडिया में अभी भी बहुत सारे भाई लोग 7000 या 8000 रुपीस के बीच में फोन खरीदता है और इस प्राइस में बहुत कम ब्रांड ऐसा है जो value for money product provide करता है। इसी प्राइस के बीच में poco c65 आता है जो काफी वैल्यू फॉर मनी फोन है और मैं काफी टाइम से इस फोन को मैं यूज कर रहा हूं। आज इस वीडियो में इसका लॉन्ग टाइम रिव्यू शेयर करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा ये फोन कैसा है, लॉन्ग टाइम के लिए ये फोन खरीदना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले प्राइस के बारे में जान लेते हैं। तीन वेरिएंट के साथ ये फोन आता है, four G B one twenty eight G B seven thousand five hundred rupees, six G B one twenty eight G B eight thousand three hundred rupees में मिलता है और एक है eight G B two fifty six G B जो आपको नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में मिल जाएगा। जब लॉन्च हुआ था इसका प्राइस काफी हाई था, लेकिन अभी 2000 डिस्काउंट में मिल रहा है। बजट में ज्यादातर लोग नॉर्मल यूज के लिए फोन खरीदता है। सबसे पहले एक फोन में जो देखता है ना लोग, वो इसका डिजाइन, और पोको का डिजाइन किसी से कम नहीं है। बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट है लेकिन स्टाइलिश है, एक नजर में ही पसंद आएगा। सिर्फ पोको का जो ब्रांडिंग है वो ऊपर में बड़ा बड़ा लिखा गया है। हाथों का निशान क्रैचेस वगैरह इस फोन में टोटली मुझे दिखा ही नहीं दिया। मैं काफी टाइम से बैककेस के बिना ही यूज कर रहा हूँ। फ्लैट एजेस के साथ आता है, कंफर्टेबल इस फोन को आप लोग यूज कर पाओगे। लाइट वेट फोन भी है, मतलब एक हाथों में लॉन्ग टाइम तक आप लोग यूज कर पाओगे, दिक्कत नहीं होगा। 6.74 इंच का एचडी प्लस आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिलता है। देखिए इस प्राइस में फुल एचडी एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। अगर आप एट जीबी वेरिएंट भी ले रहे हो ना, two fifty six GB variant, वो भी काफी वैल्यू फॉर मनी है। मैंने बहुत सारे मूवी वगैरह देख रहा था दोस्तों, डिटेलिंग वीडियो में काफी अच्छा है, काला टोन वगैरह ठीक ठाक है दोस्तों। एचडी कंटेंट में आपको फुल एचडी जैसा तो एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, फिर भी प्राइस को देखते हुए मुझे ठीक ठाक ही लगा है। 90 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट दिया है, थोड़ा सा स्मूथ एक्सपीरियंस आप लोगों को मिलेगा। लेकिन आउटडोर में जब इस फोन को मैं यूज करता हूँ, ब्राइटनेस के मामले में थोड़ा सा स्ट्रगल करता है ये फोन। तो अगर आप लोग कड़ी धूप में ये फोन को यूज कर रहे हो, संभाल के यूज करना। MediaTek Helio G eighty five processor देखने को मिलता है। Two lakh eighty two thousand इसका अंतुतु स्कोर आया है। देखिए पोको के फोन में MIUI रन करता है, रेडमी का कस्टम यूआई MIUI। देखिए MIUI अच्छा है, बहुत सारे फीचर्स भर भर के दिया है, जैसे कि गूगल डायलर वगैरह नहीं है, यहाँ पे MIUI का खुद का डायलर है, मतलब पोको का खुद का डायलर है, उसके वजह से कोई भी कॉल को रिकॉर्ड कर पाओगे। और इसी तरीके से और भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है, लेकिन कुछ कुछ MIUI में कमियां भी है, जैसे कि बहुत सारे प्री इंस्टॉल बेकार एप्लीकेशन मिल जाएगा, एड शो करता है इस फोन में, बहुत सारे नोटिफिकेशन भेजकर आपको परेशान करेगा ब्राउजर से, तो इसका जो डिफॉल्ट ब्राउजर है उसको आपको स्टॉप करना पड़ेगा। तो इस तरीके से कुछ सेटिंग को आपको चेंज करना पड़ेगा अच्छी तरीके से यूज करने के लिए, वरना नोटिफिकेशन भेजकर इतना परेशान करता है क्या ही बताऊं। Normal day to life uses में भी दोस्तों मुझे थोड़ा सा जिटर वगैरह महसूस हुआ है दोस्तों, यानी कि कंटिन्यू तुरंत तुरंत चार पांच एप्लीकेशन एक साथ आप ओपन कर रहे हो ना, उस टाइम थोड़ा सा लैग जीटर वगैरह शो करता है इस फोन में। बीजीएमआई भी इस फोन में मैंने खेला हूं, स्मूथ एंड अल्ट्रा सेटिंग में खेल पाओगे। देखिए सात हजार में भी आप लोग स्मूथ अल्ट्रा करके खेल पा रहे हो, और क्या चाहिए। यहाँ पे बीजीएमआई के बारे में आप लोगों को मैं ज्यादा बता नहीं सकता क्योंकि प्राइस बहुत लो बजट में आता है, वो भी आपको देखना पड़ेगा। अगर प्राइस के हिसाब से देखा जाए इस फोन में बीजीएमआई चल रहा है वही बड़ी बात है। कंटिन्यू लॉन्ग टाइम तक तो आप लोग खेल नहीं पाओगे, लेकिन थोड़ा बहुत खेलना होगा तो ये फोन झेल लेगा। इस फोन में ना दोस्तों 3.5 mm जैक तो दिया है, लेकिन सिंगल माइक्रोफोन दिया है। नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन देना ही चाहिए था, लेकिन डेडिकेटेड सिम स्लॉट इस फोन में दिया गया है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है और काफी फास्ट है। 5000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। देखिए पावरफुल बैटरी है, बजट में आता है, कंटिन्यू यूज करोगे एक दिन आराम से निकाल के दे देगा। अगर आप लोग नॉर्मल यूज करोगे डेढ़ दिन आराम से निकाल के देगा दोस्तों। लेकिन इसका जो चार्जर है ना, अठारह वाट का सपोर्ट तो है, लेकिन आउट ऑफ बॉक्स टेन वाट का चार्जर दिया है, चार्जिंग में बहुत ज्यादा टाइम जाएगा। अब चलो कैमरा के बारे में बात करते हैं। बैक साइड की तरफ 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। फुल एचडी 30 एफपीएस करके आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। मैंने बहुत सारे इमेजेस वगैरह क्लिक किया हूं दोस्तों। प्राइस के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, काफी अच्छा पिक्चर खींचता है। रियर कैमरा का डिटेलिंग काफी अच्छा है। इवन ह्यूमन सैंपल वगैरह देखिए ज्यादा फेस को ब्यूटी नहीं करता है। काला टोन वगैरह भी ठीक है। बैकग्राउंड में जो डिटेलिंग है स्काई का या पेड़ का वो भी काफी अच्छा है। पोर्ट्रेट मोड में भी ये फोन काफी अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देता है। सेल्फी कैमरा में फेस को स्लाइटली ब्यूटी करता है और बजट में ज्यादातर लोगों को ब्यूटी मोड पसंद आता है, ये मैंने नोटिस किया हूं। इवन पोर्ट्रेट मोड में एज डिडक्शन वगैरह भी बहुत बढ़िया है। देखिए जिस प्राइस में आ रहा है, पिक्चर वगैरह देखने के बाद मुझे तो काफी अच्छा लगा। अब चलो बात करते हैं क्या ये phone value for money phone है। ऑब्वियसली दोस्तों मेरे पास फोर जीबी वेरिएंट है और मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ। फोन काफी अच्छा है। अगर आप लोग एट जीबी वेरिएंट भी खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो। अनबॉक्सिंग वीडियो में दो महीने पहले मैंने आप लोगों को बोला था कि एट जीबी वेरिएंट मत खरीदो, उसका प्राइस तब था ग्यारह हजार, लेकिन अभी बहुत कम हो चुका है। और इसी प्राइस के आसपास अगर मैं आपको बताऊं eight GB two fifty six GB variant काफी वैल्यू फॉर मनी फोन है, आप इस फोन को खरीद सकते हो। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपके पास ये फोन है कि नहीं, खरीदोगे कि नहीं, या किसी को सजेस्ट करोगे कि नहीं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।